हम Daily Life में कुछ Percentage अगर सोल्व करना चाहें तो हम अपने कैलकुलेटर का यूज करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा 125 का 36% मुझे निकालना है, तो या तो हम इसको कैलकुलेटर से सोल्व करेंगे या फिर Percentage हटाएंगे यहाँ पे और डिवाइडेड में लगाएंगे 100 और काटना शुरू कर देंगे। पर ऐसे बहुत सारे Percentage है जिनको आप बिना कैलकुलेटर के कैलकुलेटर से जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। क्या तरीका लगाएंगे मैं आपको पहले समझाता हूं। सबसे पहले तो आप ये समझो, 50 का 10% 5 होता है और 10 का 50% भी 5 होता है। मतलब, मतलब ये जो Percentage का साइन है ना, इसको आप यहां से हटा के यहां लगा दो, ये बन जाएगा। और ये दोनों बराबर बात है, यानी Percentage के साइन को आप एक नंबर से हटा के दूसरी जगह लिख सकते हैं, उससे आपके आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसी बात का फायदा उठाते हुए हम ये देख पाए कि 125 का 36% जो है ये बराबर होगा 36 के 125% के, और इससे कैलकुलेशन कितनी आसान हो जाएगी। अगर मुझे 36 का 125% निकालना है तो 36 का पहले 100% निकालूंगा, वो रहेगा 36, बच गया कितना 25%, 25% यानी 1/4, 1/4, तो 36 का 1/4 होता है 9। और आप इसको इस तरीके से ऐड करके बहुत इजी तरीके से आंसर अपना 45 निकाल सकते हैं।